हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और class twelfth physics NCERT chapter three में आज का टॉपिक है वोल्ट मीटर और विभवमापी में अंतर। देखिए बारीकी से यहाँ पर आपको समझना है और इसके पहले जो भी वीडियो हमने कराया है प्यारे भाइयों तो वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो जाकर के वहाँ से प्लेलिस्ट में आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं, पहला अंतर देखते हैं कि जो वोल्ट मीटर होता है विक्षेप विधि पर आधारित होता है और जो विभवमापी होता है वो शून्य विक्षेप विधि पर आधारित होता है। थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, शून्य विक्षेप क्या है और विक्षेप विधि क्या है। जैसे स्टूडेंट वोल्ट मीटर अभी यहाँ पर मेरे पास तो नहीं है, लेकिन वोल्ट मीटर में क्या होता है कि जब भी आप किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर निकालेंगे तो वो शून्य पर होगा और शून्य से आगे की ओर बढ़ेगा। कहने का मतलब शून्य के आजू बाजू भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन विभवमापी में ऐसा नहीं होता। विभवमापी को प्यारे भाइयों एक सिस्टम से बनाया जाता है और उसे जॉकी की सहायता से हम उसको जीरो के लेवल पर कर सकते हैं, क्योंकि जॉकी का तार होता है उसको हम जिधर बढ़ाएंगे प्यारे भाइयों तो क्या होगा, विभवमापी में विक्षेप होगा और विभवमापी में हम फिर शून्य स्थिति पर ला सकते हैं। कहने का मतलब शून्य स्थिति में हम क्या करते हैं, विक्षेपण करके हम शून्य के स्थिति पर लाते हैं, इसलिए इसे शून्य विक्षेप विधि कहते हैं। ये परिभाषा कहीं आपको मिलेगा नहीं, आपको समझा रहा हूं कि जॉकी, जैसे विभवमापी का मैंने सिद्धांत समझाया था आपको, यदि आप लोगों ने समझा होगा तो आप बारीकी से इसको समझ पाएंगे कि जो जॉकी का तार होता है, जॉकी के तार को खिसकाने से स्टूडेंट जो विभवमापी का उपकरण होता है उसमें जो सुई लगी होती है वो जीरो के स्थिति पर हम ले आते हैं। लेकिन वोल्ट मीटर में ऐसा नहीं होता है, प्रारंभिक स्थिति में जो रहेगा, जैसे ही हम प्यारे भाइयों उससे हम विभव को मापते हैं या विभवांतर को मापते हैं तो उसमें सीधे विक्षेप होता है और आगे की ओर बढ़ता है। सिंपल है ना। लेकिन विभवमापी को हम शून्य स्टेज में स्टूडेंट कब जॉकी की तार की सहायता से ला सकते हैं। ओके, चलिए, तो वोल्ट मीटर होता है जो वो विक्षेप विधि पर आधारित होता है और विभवमापी जो होता है शून्य विक्षेप पर आधारित होता है। यदि बात करें सुग्राहिता, मतलब प्यारे भाइयों सुग्राहिता का मतलब कौन कितना सूटेबल है और सही है, कौन कितना शुद्धता पूर्वक किसी चीज का गणना कर सकता है। तो जो वोल्ट मीटर होता है इसकी सुग्राहिता कम होती है और विभवमापी की सुग्राहिता बहुत अधिक होती है। इसका कारण ये होता है प्यारे भाइयों कि जो वोल्ट मीटर होता है उसके अंदर से भी कुछ ना कुछ अल्प मात्रा में धारा प्रवाह होता है, इस कारण से शुद्ध मापन उतना परिपूर्ण रूप से परिशुद्धता पूर्वक मापन नहीं दे पाता। लेकिन विभवमापी के अंदर में से धारा प्रवाह नहीं होता तो किसी प्रकार से धारा का है ना क्षति नहीं हो रहा प्यारे भाइयों, धारा का मतलब एक प्रकार से क्षरण नहीं हो रहा है, इस कारण से विभवमापी का सुग्राहिता अधिक होता है।
अगला अपन देखते हैं कि इसमें स्रोत से सदैव निश्चित धारा प्रवाहित तो होती है। कहने का मतलब स्रोत से जब हम धारा लेते हैं तो इसके अंदर में भी प्यारे भाइयों कुछ न कुछ धारा अल्प मात्रा में प्रवाहित होता है, लेकिन विभवमापी में ऐसा नहीं होता। अवक्षेप की स्थिति में इसमें स्रोत से कोई धारा प्रवाहित नहीं होता, मतलब विभवमापी में से किसी भी प्रकार से भैया धारा प्रवाहित नहीं होता। हम इसके द्वारा जो माप लेते हैं प्यारे भाइयों विभवांतर, वो थोड़ा सा वास्तविक विभवांतर से कम होता है। जो वोल्ट मीटर विभवांतर देता है तो वो वास्तविक जो विभवांतर होता है उससे कम होता है। मैंने पहले ही बताया कि कुछ जो धारा है वो इसके उपकरण में ही चला जाता है, तो उपकरण द्वारा कुछ ना कुछ ना कुछ धारा क्या कर लिया, ले लिया जाता है, जिससे जो विभव का मापन होता है या जो विभवांतर का है ना वास्तविक मान होता है वो नहीं प्राप्त होता हो पाता, कुछ ना कुछ आंशिक रूप से कमी आती है, क्योंकि जो मान आना चाहिए लेकिन वो नहीं आया। क्यों? क्योंकि कुछ धारा किसने ले लिया, खुद वोल्ट मीटर ने ले लिया। ठीक है, अगला है विभवमापी में, तो इसके द्वारा मापा गया जो विद्युत वाहक बल या विभवांतर वास्तविक विद्युत वाहक बल के तुल्य होता है लगभग लगभग, इसलिए विभवमापी को अपन श्रेष्ठ मानते हैं। यही सब कारण है कि ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि वोल्ट मीटर से विभवमापी श्रेष्ठ होता है क्यों? क्योंकि वोल्ट मीटर के अंदर में कुछ न कुछ अल्पधारा प्रवाहित होता है, जिसके कारण से शुद्धता पूर्वक नहीं उतना वास्तविक मान जो है वो प्राप्त नहीं हो पाता, लेकिन विभवमापी के अंदर में से किसी भी प्रकार से धारा प्रवाहित नहीं होता, इसलिए वास्तव में ये पूर्ण रूप से वही मान देता है जो होना चाहिए एक्चुअल में। ओके, चलिए, इसका प्रतिरोध उच्च किंतु निश्चित होता है, डेफिनेट होता है, लेकिन इसका प्रतिरोध निश्चित नहीं होता है, इसका प्रतिरोध तो अनंत होता है प्यारे भाइयों, क्या होता है, अनंत होता है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं कि इसका उपयोग केवल विद्युत वाहक बल या विभवांतर ज्ञात करने में किया जाता है, लेकिन इसका उपयोग विद्युत वाहक बल विभवांतर ज्ञात करने के अतिरिक्त किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध को ज्ञात करने में या आंतरिक प्रतिरोधों की तुलना करने में भी किया जाता है। इससे एक आप व्यंजक पढ़ेंगे कि विभवमापी के सिद्धांत के आधार पर किन्हीं दो सेलों के बीच आंतरिक प्रतिरोध की तुलना कीजिए या दो विद्युत वाहक बलों की तुलना करना, तो ये चीज अपन विभवमापी की सहायता से कर सकते हैं। जो वोल्ट मीटर होता है स्टूडेंट, थोड़ा सा आकार में छोटा होता है, लेकिन जो विभवमापी होता है वो आकार में बड़ा होता है, जो कि लास्ट डिफरेंस है। तो आप लोगों को पांच डिफरेंस तैयार करना है। देखिए थोड़ा सा पांच मिनट का वीडियो है, पांच डिफरेंस आप आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो प्यारे भाइयों फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि वोल्ट मीटर जो होता है विक्षेप विधि पर आधारित होता है और जो विभवमापी होता है वो शून्य विक्षेप पर। वोल्ट मीटर सुग्राहिता कम होती है, थोड़ा सा ही कम मान देता है इसलिए सुग्राहिता कम होती है, और जो विभवमापी की सुग्राहिता अधिक होती है। सदैव इसके अंदर से कुछ न कुछ अल्पधारा प्रवाहित होता है, लेकिन विभवमापी में ऐसा नहीं होता स्टूडेंट। ओके, इसके द्वारा जो मापा गया विभवांतर होता है स्टूडेंट वो वास्तविक विभवांतर से कम होता है, किससे, वोल्ट मीटर द्वारा, और जो विभवमापी मापता है उसका लगभग लगभग वास्तविक मान से तुल्य होता है।
आ, इसका जो प्रतिरोध होता है, वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है प्यारे भाइयों, वो क्या होता है, उच्च होता है किंतु निश्चित होता है। लेकिन विभवमापी का प्रतिरोध क्या होता है, अनंत होता है। क्या होता है, अनंत। ओके, आगे देख सकते हैं विद्युत वाहक बल विभवांतर केवल माप सकता है वोल्ट मीटर, जबकि विभवमापी की सहायता से हम किसी भी सेल का आंतरिक प्रतिरोध या दो सेलों के आंतरिक प्रतिरोध के बीच तुलना भी कर सकते हैं। और आकार में वोल्ट मीटर छोटा होता होता है और विभवमापी आकार में बड़ा होता है। तो इस प्रकार से आप लोग सभी अंतर को तैयार कर लें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। इसी प्रकार की वीडियो के साथ मिलेंगे प्यारे भाइयों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।